संत देवी ज्ञानेश्वरी गोस्वामी माता जी का ज्योतिष क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में ईश्वरीय कृपा के विशेष अध्ययन के बाद माँ बगलामुखी देवी जी की दिव्य कृपा से विगत वर्षों से अनेक विद्याओं में अपनी सटीक भविष्यवाणी से पूर्वानुमान के लिए विख्यात है। ज्योतिष एक ऐसा विज्ञान है जिससे पता चल सकता है कि आपके शरीर के कौन से स्थान पर ग्रहों की कैसी दशा चल रही है। इससे पता लगाया जा सकता है आपके जीवन में हो रही मूल समस्याओं की वजह क्या है। अपनी भविष्यवाणियों के जरिए माँ देवी ज्ञानेश्वरी जी लोगों के करियर, बिजनेस, प्रेम संबंधी, शादी में बाधा, कोर्ट केस, शत्रु बाधा, काल सर्प दोष शांति, वशीकरण, वास्तु दोष आदि समस्याओं का सही मार्गदर्शन देकर ग्रहों की शांति हेतु रत्न, जाप, हवन पूजन और माँ बगलामुखी अनुष्ठान करते आ रही हैं।
आपका नाम बलवंत।
हाँ।
भाई। और पिता का नाम राव जी।
हाँ।
राठौर राठौर।
हाँ।
माता जी का नाम गौमी बेन।
हाँ।
स्थान शिवाम गांव सूरत गुजरात।
हाँ। सूरत। हाँ।
क्या पूछना चाह रहे थे बेटा आप?
मेरे बच्चों के बारे में और मेरे मेरे बारे में क्या है?
बहुत ज्यादा संघर्ष रहा है आपके लाइफ में बेटा।
हाँ।
आपने जन्म से ही कष्ट उठाते उठाते आज तक कष्ट उठा रहे हैं आप।
हाँ।
परिवार जब से आपका होश संभला तब से आपने परिवार के लिए बहुत कुछ करना चाहा लेकिन नहीं कर पाया।
हाँ। हाँ।
जितना भी किया लेकिन परिवार ने नहीं समझा।
हाँ।
चंद्रमा मंगल के साथ में द्वादश बा, बारहवें भाव पे बैठा है।
हाँ।
पूरा जिंदगी भर आपने दूसरों के लिए ही करते रहे।
हाँ।
स्वयं की प्रतिष्ठा कमाने के चक्कर में बहुत कुछ गंवा दिया आपने।
हाँ।
और अब पछतावा हो रहा है।
हाँ।
समाज में अच्छी प्रतिष्ठा रही है आपकी।
हाँ।
और प्रतिष्ठा भी पाया, पैसा भी पाया और जितना पाया उतना गंवाया भी।
हाँ। हाँ।
पिता का सुख आपके जीवन में उतना अच्छा नहीं मिल पाया जो मिलना चाहिए था।
हाँ।
माता पिता दोनों से आपके विचार बड़े दूर रहे, ना उन्होंने आपको समझ पाया ना आपने उनको समझ पाया।
हाँ।
माता पिता के साथ में आपका जो है स्वभाव बड़ा भिन्न रहा।
हाँ। हाँ।
और आपके जीवन में पितृ दोष लगा हुआ है, पितृ दोष, पितृ ऋण।
हाँ। हाँ।
मातृ पितृ ऋण से आप उऋण हो जाएं, मतलब उनके ऋण से उद्धार हो आपका, तभी जीवन में कुछ सफलताएं प्राप्त होंगी।
हाँ।
वरना शुरू से आप संघर्ष कर रहे थे, आज भी संघर्ष कर ही रहे हैं।
हाँ।
तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा?
उसके लिए आपको सूर्य केतु के साथ है तो आपको पितृदोष की शांति करवानी पड़ेगी।
यदि आपको ये नहीं पता है कि आपके जन्म का समय क्या है, तारीख क्या है और सन क्या है, तो कैसे पता करेंगे कि आपके जीवन में कौन से ग्रह आपको प्रभावित कर रहे हैं और कौन से ग्रहों के कारण आपके जीवन में समस्या आ रही है। यदि आपको अपने ग्रहों को जानना है, उनकी डिग्री को जानना है, नक्षत्रों को जानना है, तो आइए maa baglamukhi मंदिर, जिला सिवनी, मध्य प्रदेश में, जहां माँ देवी ज्ञानेश्वरी आपको माँ बगलामुखी देवी माँ की अपार कृपा से अपने दिव्य ज्ञान द्वारा आपकी संपूर्ण समस्याओं का समाधान कराएंगी। हम आपकी कुंडली तैयार कर सकते हैं, हम आपके नक्षत्रों का पता कर सकते हैं, आपके ग्रहों की डिग्री पता कर सकते हैं, दशा, महादशा, अंतरदशा में क्या चल रहा है। अगर सब कुछ पता हो गया तो आपकी जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हो जाएगा।